थोड़ा सा हाथ से व्यंग पर भी चले जाएं डॉक्टर सुनील जोगी बहुत बहुत शुक्रिया सबसे पहले मैं न्यूज 24 को इस राष्टी सम्मेलन के लिए बहुत बहुत शुक्कामनाई देता हूँ और आसा आपकी शांदार शायरी के लिए भी बहुत शुक्रिया आपने मेरे स्वागत में जो घंगोर तालियां बजाई में इसका बड़ा भार गयता हूँ ऐसा लगना चाहिए कि आप खुशी के मूड में हैं मैं हसाने का काम करता हूँ क्योंकि मुल्ला के नापंडित के अर्मान में रहता हूँ साहिब में गरीबों के इमान में रहता हूँ पूछा जो मैंने रब से अपना पता बता दे बोला कि मैं लोगों की मुस्कान में रहता हूँ नवाबाक। तो इसलिए हसाना मैं ऐच्छा काम मानता हूँ पवित्रकारिय मानता हूँ तनाओ तो हर जगह फैले हैं कुछ पता नहीं काँ भड़ा हो जाए मैं मार्नारस कीया दो पंडित आपस में लड़ रहे मैंने एक से पूछा कि पंडित हो कि आपस में क्यों ड़ रहे हो तो दूसरे ने बताया कि जब इसे पता था कि मैं लेसन और प्याज नहीं खाता हूं तो मेरे चिकन में डालने की जरुवत क्या थे पनाओ कहीं भी हो सकता है लेकिन रास्ता निकालना चाहिए नौरात का वरत छोड़ के रमजान हो गए खुश्बू लगा के इत्र की दुकान हो गए इसलाम में है चार बीबियों की इजाज़त ये सुनते ही पंडिक जी मुसल्मान हो गए आप उलास में बेटा है और बहुत मुश्किल से मिलती है रास्ता निकालो पर मावती फिल्म आई रिलीज नहीं हो रही थी संजे लीला भंसाली ने रास्ता निकाला अनुरादा जी पद्मावती का पद्मावत कर दिया फिल्म रिलीज हो गई ये खबर जब बिहार पहुची तो बिहार के लोगों ने मुख्यमंत्री महोदे को चिठी लिखी आदर्णी नितीश कुमार जी मुख्यमंत्री महोदे जब पद्मावती का पद्मावत करके परतिबंद हट सकता है तो आप भी एक बार शराप का सर्बत करके दे रास्ता निकालो तो निकलता है, नहीं निकालो तो नहीं निकलता है, सियासत की इतनी सारी बातें की मैं जानता हूँ, यह समझी नहीं आ रहा है, लोक तंत्र वोप तंत्र में बदलता जा रहा है, जिसे कहते हैं सब नेता, वो है बस नाम का नेता, सदा लेता ही लेता है, किस से इसा इसी को मन नहीं देता ।कि से को धन नहीं देता एलेक्षाण Consort Ng जीए तो कभी दर्शन नहीं देता अ कि यश्यत क्ये है मैं तो उत्रपदेश से हूं तो हुआ योगी जी जी के सरकार H floor मैं राजनितिक की पढ़ियां करता हूँ, किसी दल का नहीं हूँ, किसी पार्टी का नहीं हूँ, बस आपके दिल का हूँ, आपके महबबत का हूँ, मैं हिंदी का व्यक्ति हूँ और इस News 24 का आज आपके सामने, लिए राजनितिक लबादे उतार के सुनियेगा, योगी जी एंटी रोमियो स्कॉट बनाया, मैंने उनसे पूछा कि एंटी रोमियो किस लिए, उनका जवाब सुनना, मैं राजनितिक चुटकिया थोड़ी से सुनाता हूँ, ताल से सुनेंगे, और मज़ाएगा, कि चाहत के समंदर में उतरने नहीं दूंगा, योगी जी कह रहे हैं, पत्रकारों को तो जल्दी समझना चाहिए, कि चाहत के समंदर में उतरने नहीं दूंगा, महबूब की गलियों से गुजरने नहीं दूंगा, इक रोमियों से योगी जी ने बात ये कही, जो मैंने ना किया, तुम्हें करने नहीं दूंगा, यही वाला, खमाल के, खमाल के, खमाल के, दूसरा सुना दूना, इस से बड़ी है, यहीं क्यों, दिल्ली में क्योजरिवाल जी की सरकार है, सरकार बनी तो उस पर भी मैंने टिप पड़ी की, बड़ा कमाल का देश है सावाल, उन्हादा जी सो नंबर डायल करो, पुलिस आती है, सो रुपए दो चली जाते, बोले बाबा, नौकरी नहीं लग रही है, मैं बेरोजगार हूँ, क्या करूँ, सरकार की तमाम योजनाएं मेरे लिए बेकार है, बाबा ने कहा, तुमने क्या किया है, बाबा हमने B.A. किया है तो बाबा ने कहा कि फिर एक B.A. और कर लो बाबा उससे क्या होगा बाबा दो B.A. होने के बाद तुम भी बाबा बन जाओ फिर किसी नौकरी की जरूप रही नहीं जाएगी ये तो हाल बाबाओं के भी है हार के संग कभी जीत भी मिल सकती है लगे रहो तो प्रभू की प्रीत भी मिल सकती है कई बाबा तो इसलिए धुनी रमाए है कि इनी भक्तों में अनी प्रीत भी मिल सकती है सब अपने जुगार में है केजरिवाल जी की सरकार बनी चार पंक्तियां सुनना जब मुझे लगेगा कि आप बहुत अच्छा सुनने लग गए हैं तो मैं बहुत अच्छा वाला सुनाना शुरू करूँगा कि धरने पे बैट बैट के धन नंतरी हुए लोग काम करते हैं रोग तो मैंने बताया है कि धरने पे बैट बैट के धन नंतरी हुए वो आम आदमी के हरदे तंतरी हुए हम चीक चीक करके संतरी न बन सके वो खांस खांस करके मुख्य मंतरी हुए राजनी इस से हुमर कैसे निकलता है? वो मैं बताता हूँ केजिनिवाल जी ने का दिल्ली पुलीस मेरे हवाले कर दो मैं 24 गंटे में ठीक कर दूंगा मैंने का दिल्ली पुलिस भी आपके बारे में यहीं मांग कर रही है सब अपने जुगार हुआ है बड़ा कमाल का देश है अद्पूर देश है मुझे तो जगे जगे मनुरंजन दिखाई देता है मैं तनाओ लेता ही नहीं राउल जी को सुनो हसी आती है वोदी जी को सुनो खुशी होती है देश हसी खुशी से चलता है तनाओ क्यों लेना उलास में रहो तनाओ लेना ही नहीं है चार बंक्तियां और सुनना आपको अनन्दा है तो मुझे बताते हैं चलना दे कियो मैं पहली बाद नूस 24 में हूँ आपके बीच लेकिन अच्छा लगेगा कि खुशियां जो पिछले साल थी ये साल ले गया महगाई वाला जिन घर की दाल ले गया लाने गए थे मोधी काला धन वीदेश से पीछे से विजय माल या सब माल ले गया बस केवल हासी की दुश्टी से सुनना ज्यादा दूर का दिमाग लगाने की जरूत ही नहीं मने लिखने में भी ज्यादा दिमाग लगाया नहीं केवल हासी मोधी जी ने नोट बंदी की नोट बंदी से हासी देखो हर विशे से मैं हासी निकालता हूँ कि मरदों के लिए मोधी जी कथीम निकालो मीठा तो बहुत हो चुका नमकीन निकालो अच्छा किया जो नोट बदल डाले आपने बीबी को बदलने की भी स्कीम निकालो इस स्कीम पर तो बुजर्गों ने सबसे ज़्यादा तालियां बज़ा जानता हूँ तनाओं में सब हैं इमरान साब की सरकार आई साब आपको पताईए किसी पत्रकार ने पूछा इमरान साब तमालो बदाई हो वाह अब आप क्या करेंगे इमरान साब बोले निकाह सरकार हर जगे देखो जो इस समय उनकी बेगम हैं वो भी तनाओं में उन्हें समझ में नहीं आ रहा कि कहां रहें अगर पीम हाउस में रहें तो कोई पीम वहां अपना कारेकाल पांट साल नहीं पूरा कर पाता और अगर इमरान साब के घर रहें बनी गाला वाले में तो कोई बेगम वहां पांट साल पूरे नहीं करता रहें तो कहां रहें 19 का चुनावाने वाला है एक ठिपणी आप आनंद के लिए मैं पढ़ता हूँ कि ऐसा नहो की रंग में ये भंग जमा दें जिनको तालियां बजानी चीए वो तो मोबाइल पे फोटो कीच रहें कि ऐसा नहों कि रंग में ये भंग जमा दें इस बार एलक्सन में न चूना ही लगा दें लगता है नोट बंदी जी अश्टी को देखकर ये जेट ली मोदी को केट ली न थमा देखकर कि ये जेट ली मोदी केवल हसी है मैं तो कहता हूँ कि भीड में दुनिया के पैचान बनाए रखना घर में खुशियों की एक दालान बनाए रखना अपने होठों पर ये मुस्कान बनाए रखना और इस दिल में हिंदुस्तान बनाए रखना आपके होठों पर मुस्कान रहे और दिल में हिंदुस्तान रहे यहीं दुआएं यहीं शुब कामनाएं बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बढ़िया बहुत खुब